बॉल उसको उपर फिक रहे हैं जुछ टुम्हारी वो एक्सरेल वेist सब्सक्राइब थी तुममाटने सब्सक्राथаксим मतलब क्या ऑखता इ 쪽 झेशना जाट हादया है तो बच्छों लोग हमने ग्राइवेटिशन चाप्टर की जो नूमरीक्स टेक्सेस के। वो अपने सॉफ करने के लिए ली थे बच्छों लोग, हमने स्थ भी शूट किया था, लास्ट पार्ट में हमने तोटल 3 N's के 3 नूमरीकल सॉल्फ किये थे, यह बाकी के जो चार बच्चे वह नियुमरिकल सॉल्फ कर देंगे लास्ट पार्ट होगा तो बच्चे लोग अपन देख लेंगे चलो कोश्चन नुमर फोर कोले पहले पर तीन कोश्चन हमने सॉल्फ कर लिए थे चौता कोश्चन भी देख लेंगे क्या बता है अब यहाँ पर एक आजमी खड़ा एक बंदा खड़ा एक बच्चा खड़ा है क्या गर रहा है वह उसको उपर फेक रहे हैं कितने मिटर उपर जाने के पाँपर वापस जमें के उपर आएगा तो वो लोग क्या बोल रहे है वह उपर तुमने कितने स teaser से ठीक है मतलब तुमारी जह इनिशल वेलोसिटियग थी वह वाप सोपार से वाप सो बढ़ कितना टाइम लागा यह दो चीज सब्टरब करने के संजद मने आगे Chair कितने की निशल वैलोसिटरứ गहा एक टाइम मतलब एससके पहर गए यह बाइन ने बाइन बाइन उपर फेका लेकिन बाल इधर तक पहुचा गया उपर तक पहुचा गया तो उसकी कुछ वेलोसिटी उपर रहेंगी क्या नहीं तो यहां पर उसकी फाइनल वेलोसिटी आ जाएगी जीरो ठीक है मतलब देखो न बॉल यहां पर आया धीरे ढया यहां पर जाकि बॉल रूख गया समझ मैं आ रहे है मैं क्या बोल उपर उपर गया उपर गया उपर गया इहँ रूख हो गया मतलब रूख गया उसकी फाइनल वेलोसिटी क्या है जिरो अरे कौन सी बीच विचा अगर आप उपर फेकेंगे, उपर फेकने के बाद वह एक बर यहाँ पर रुकेंगे, उसकी स्पीड जीरो होगी, वो रुकेगा, एक सेकंड निच्छे रुकेगा, और फिर निच्छे गिरेगा, मतलब उसकी final velocity क्या है, उसकी final velocity जीरो, तो यहाँ पर मैं V की वैलू कितना ले प्रेट तो अपना पहला फॉर्मिला क्या हैं वी स्क्याइग इस्क्वड यू स्क्वड प्लस फॉर्मिला क्या अपना है अच्छा जी की वायलु अपने पर गल्लू आइए जयर अपने अपने पर सेकंद स्कूर ठीक है तो चौड़ों एऔर जी वाच्च लोग सेंफिट द यहां पर देखलोगु किते दूंस ना इसकी वाले कि ते हैं पास्तो यहां पर मिले लूँगा पास्तों तुम लोग में को पूंचेंगे सर क्या मचक करई दर मैंनेस दस की भी बच्छों माइनस दस देने का रीजन जी क्या है जी मतलब एक्सलेरेशन दू टू मतलब क्या बॉल कि दर आरहा है एक्सले ग्राइटी प्लस यह सब पसारा कितना हो गया सब्सक्राइब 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 इनिषयल वैलोसिटी निटर पर से करिंगे सुर्ण आपको यू की वालू मिल गई यू की वैल्यू मिलगेCsा आपने को तो यू की वैल्यू कि वैल्यू kell घंड़ था पकति तो अब अब लेख लोग आपने को क्या करना पड़ेगा वश्यों अब बॉल उपर जा रहा है अब बॉल किदर आ रहा है बॉल निच्चे आ रहा है तो उसकी लेख फॉर्मिला बता देता तुमको बच्चे लोग उसका फॉर्मिला स स्थ फ्कार सब्सक्राइब इस एकल टू यू टी प्लस हाफ 80 स्वेर एक अब सफ गरने ड़्स प्लस हाफ 80 स्वेर ऑव यह उसको टाइम निकल निकाल निकना निकल की उसको अब यूपिए न्हाश्ट रहला है गज्वारी कि ही यूपिडर्य तुमको मिला कितना है अब टाइम कितना लग रहा है अब जाएकल एक पर से निछ आने को मिल रहा है जैए यह formula जब अपने यूज़ करें है, c is equal to ut plus half 80 square, यह formula के लिए यूज़ करोगे, तो u की value हमेशा 0 होती है, मैं बोला ना, ball उपर जाकर क्या हो गया, ball उपर जाकर 0 हो गया, ball इदर 0 हो गया, अब ball जब 0 हो गया, तो वो अभी अपने आप नीचे गिरेगा, जी, acceleration due to gravity काम कर दा है, अब जब इसके उपर सिफ एक ही force काम कर दा है, जी, तो u की value क्या हो गया रहती बच्चे लोग, u की value रहेंगी 0, समझ में आगया, ball उपर पहुँच गया, उपर क्या है, v की value 0, तो u भी 0 हो गया, उपर, क्या था, initial velocity, उपर रुक्य हुए initial velocity क्या है, 0 है, तो यहाँ पर मैं u कितना लेंगा, यहाँ पर मैं u लेंगा 0, समझ में आगया क्या, ओके, u 0 ले लिया, आप तुमको time मालू में क्या, नहीं, तुमको time calculate करने का है, plus half, a कितना है तुमारा, a और जी same है, तुमका पहला जी बोला, a और जी same है, कितना है, g 10, अब तुम बोलो, यह जो यहाँ पर तुम g लेने वाले हो, यह g, तुम minus 10 लेंगे क्या, नहीं, minus 10 क्यों नहीं लेंगे, अब उसको सिर्फ अपने 10 इस लेने काई, इसको 10 क्यों लेने कए, जी बोल निच्चे सा रहा है, पहला क्या हो रहा था, इसलिए आप रहे हैं, इसलिए आपने 10 लागरे हैं, अब g भी निच्चे आ रहा है, इसलिए आपनें निच्चे लेंगे, माइनस लेने की झार नहीं, क्योंकि दोनों, तो चालकुलेट करों पस्टो इस इकवल टू चेफ बब्स में हाफ इन्टू 10 इन्टू रिस्क्रै दो फाइव था इसक्रें न तो इसका और लिब दो निसक्राइब पाच के वाहईगा फाइव फाइव नहीं हमे यह तो यह जो आपना पशय यहिए एकी अपना 500 यह पर ती स्कूर वह सच रगो यह पर टी स्कूर वह सच लेख मैं दो वाद आपना पस्तों निच्छे तो तुन्हें पाच ओबाच 5 फाइव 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 पाय था यह इन्टर, अगया इदर आगया थी स्वेर लेकिन सिर्फ टी की वाली निकालने के स्वेर आफा देंगे आपका स्क्वेर हटा दिया तो यह 100 का बन जाएगा स्क्वेर हटा देने के बाद यह 100 का बन जाएगा 10 तो आपस मैं बोल रहा हूं यहां पर जो निच्छे वाल लगने वाला टाइम कितना था तो आपने दोनों तरह से यू भी काल्कुलेट किया था इनिशल स्पीड कितना था और लगने वाला टाइम कितना था दस सेकंड था ठीक है बचलों यह प्रॉब्लम आपको समझ में आ गया होगा थोड़ा सा लेंदी है लेकिन सिंपल है ज्यादा दिमाग लगने के जरूत न यहां पर यू की वैल्यू जिरो यहां पर जी माइनस यह दो तीन सिर्फ चीज़ है वह बच्च लोग आप दिमाग में डाल जो ओके चलो आभी नेक्स वाला देख लेंगे हैं आपके आभी एक क्या है तो बॉल फॉल्स ऑफ टेवल और रिचिस दे ग्राउंड इन सेकंड इसा टेवल बॉल्स ऑफ टेवल और रिचिस दो ग्राउंड बॉल्स अफ टेवल लिचा इस एड़ और बॉल्स इधर बॉल्स टेवल और गिरने को रहा है एक सकन्ड लग रहा है तो कि इसके वाल्यू कि अट्वाइल गिरा तुमको टेन मीटर पर से के ट्विट स्वेड पर तेबल के उपर बॉल नीचे लिए कितना टाइम लगारा है एकदम सिंपल दिमाग जादा टेंशन देनी के ज़रूरत नहीं आपने पास समझ में आगे हैं तो चलो कल्कुलेट करेंगे पहला है अपने हैड काल्कुलेट करेंगे स्पीड काल्बिट करेंगे हैई का फॉर्मिला क्या चलों देख लिए जब यह फॉर्मिला यूझ आप स्कार्पड एवर्मेल उसे रहेंगा इज़र्वी कैरेंगा जिरो तो इधर भी इज एघर रहेंगा जिरो टाइम कितना है वन सेकंड इसको कर देंगे स्क्राइब कैसे 0-1-0 प्लस हाफ इन्टू 10 वन का स्क्वर वन आ जाएगा इन्टू वह और जाएगा 0-1-2-2-5-10 वहापर का आएगा आपका 5 एस कितना मिला एस मतलब हाइड कितनी है टेबल की कितना मिला एस यहाइचा पांच मिटर हिएच वहां लूग अभी आपको क्या एके बुलेट करने में जाए चाहिए विका और आपने को मालूम है यू क्या होगा यू हमेशा क्या है जीरो का स्क्वैर कर देंगे प्लस व्याज़ ए और जीगा है यहां पर क्या है यहां पर आएगा इनकोग ऑपने सब्सक्राइब करने के बाद एकदम सिंपल है यह सब काल्कुलेट करने के बाद तुमका आएगा यह सबता है राध़न कर निष्ट काल मिला यू जाओ आपको सब्सक्राइब dziम्रों को सब्सक्राइब आगे ये वाला, ओके, आगे बढ़ने का, ओके, आगे बढ़लेंगे बचलो, देख लेंगे आगे का क्या है, अभी और दो नियूमरिकल्स बाकी है, चलो, कौन सा है नेक्स्ट, ओकी ये, अब ये थोड़ा confusing के बचलो, आपके लिए, हाँ, the masses of earth and moon are 6 into 10 raise to 24 kg, and 7.4 into 10 raise to 22 kg, irrespectively, the distance between them is 3.84 into 10 raise to 5 km, km, calculate the gravitational force of attraction between the two forces, ठीक है, तो चलो, देख लेंगे ये क्या है, ठीक है, चलो, देख लेंगे बचलो, क्या है, the mass of the earth, mass of कितना है, earth का, earth का mass कितना है, आपर में लिख देता हूँ, mass of earth, कितना दिया, mass of earth, 6 into 10 raise to 24 kg, ठीक है, और दूसरा क्या दिया है, दूसरा क्या दिया है, तुम लोग को बच्चे लोग, दूसरा दिया, mass of moon, mass of moon, moon का वजन कितना है, 7.4 into 10 raise to 22 kg दे दिया, ठीक है, ओके, the distance between them, distance क्या, देखो, यह earth है, यह moon है, इसका वजन दिया है, कितना, इसका moon का वजन दिया है, कितना, इतना, देखो, यह earth है, यह moon है, मुन का वजन कितना दिया डिस्टंस है रोनों के बीच में कितना दिस्टंस कितना दिया जो कि अपन बोलते र वो कितना इन्होंने 3.4 3.4 और सबाइब pinch 10 इंट्यों 10 तो 5 km यह बात समुझ में आग है बच्छे लोग और सब्सक्राइब है अर्थ का मास् dei Remove का में दिया और मुदकर दिस्टे लिए यह बात समझ माँ अब समुझ में का यह बात समुझ क्या है अब सबसे पहले कितना ड्याइब दिस्टंस है क्या है दिस्टंस में कि दोनों के बीच सकते वह कुछ बिच का डी भी सकते कुछ प्राबलम नहीं है कुछ भी बोलो की की rub लीका है कुछ कुछ जगे पर डी लिक है कॉन सा भी चलेगा अब escuela तो यह दिए किलो मेटर में इसई घुर को अगर में में घुर्फा visitor में करना होगा तो यहां पर देखो इसका में क्या करूँगा मुल्टिप्लाई वाए थाउजन तो 3.84 इंटू मुल्टिप्लाई थाउजन तो 10 रेजटू 5 है इसका बन जाएगा 10 रेजटू 8 कितने जिरो आड़ करने के और अपने को तीन जिरो आड़ करने के इसलिए पाच का क्या बन जाएगा आठ बन जाएगा समझ में आगे बढ़ेंगे चलो देख लेंगे अपना मेन फॉर्मिला क्या है अब फॉर्मिला है अपना f is equal to f is equal to k formula g m1 m2 upon r square सबसे पहले दुसरे पेच में तुम को पड़ाईगा फ का formula का ऑपना तो जी की वालू क्या दिए देखो यापर जी की वैलू क्या दिए तो जी की जो कुछ भी वालू दिए उटा लो कितना दिया जीगा 6.7 इंटू 10 रोश्ट दिपावर माइनस 11 multiply by M1 कितना है M1 मतलब मास अफ वर्थ कितना है 6 इंटू 10 रोश्ट दिपावर 24 उसके बाद किया मास अफ मूने म्तु कितना दिया है यहाँ पर देखो 7.4 इंटू 10 रोश्ट दिपावर 22 यह बात स्पाइट फिर्ड थी कहा है यह 24 अब निच्चे क्या दिया ला तुमको निच्चे दिये ला तुमको स्क्वेर ना तो इसको भी क्रणा पड़ेगा तुमको स्वेर करने की से करने कि तो तो सबसे पहेले तुमको बात बता देता हूं बच्चे लोग पावर वाले आलग करते हैं कर दिए थोड़ी से जगाव लेता हुं को इसको उनेर के तो पहले जागा बना लेंगे तो क्या गरने का've यह सब के उपढ़ के पावर क्या गरने का solve करए लिए का हभी काई से solve करएंगे इसको इधर क्य लिखा है 6.7 तो यी लिखlo 6.7 उसके बाद वाद क्या लिखा है 6 उसके बाद लिखो Score 7.4 लिखhe आप इंटू सबको इंटू 10 रश्टी पावर का सॉल्फ करेंगे तो पिच्छे से स्टार्ट करेंगे यह उपपर का 24 दीख रहा है तुमको 24 24 प्लस 22 कितना हो गया कितना हो गया 24 प्लस 22 कितना हो गया 46 46-11 कितना हो गया 25 तो यहां पर आएगा 25 किसी को कुछ प्रॉब्लम में क्या देखो सिंपल है पहला यह लिखा इसका यह लिखा इसका यह लिखा प्लस पर में लिखें प्लस बात खता है समझ गए ओके अब आगे नीचे क्या देखो नीचे तो देखो क्या इदर 3.4 इंटू 10 रिच्टु 8 अब यहां पर क्या 3.84 कितने बारे स्क्वेर ना दो बारे इसको आपस लिखो है नम-ट्री पॉइटा इंटू 10 रिच्टु 8 इनटू 10 रिच्टु 8 इस पकर क्या अचहाएक का कट आपब सेटेंगए यहाँ पर आएगा जो दुम्हारा 10 रेश्टू 16 समझ में कि कैसा है देखो 3.84 इंटू 10 रेश्टू कितने बारे दो बारे मतलब स्क्वेर है ना तो 3.84 इंटू 3.84 लिग दिया इंटू 10 रेश्टू 8 प्लस 10 रेश्टू 8 कितने होगे 16 रापर्मनेला perchा इतना ज़ों बने कितने 35 मैं से 16 गय भचे कितने 19 सभी बात हैंगे समझ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ 16 कहा उपर जाने के बाद प्लश 16 को उपर जाने के पर बंचाएगा माइनस 16 बन जाएगा 35 मैं से फिर माइनस 16 घला तो कितना जाएगा 19 बच जाएगा देखो ना भी क्या करेंगे चलो उपर solve भी करेंगे ना बढ़ बढ़ करने साच चापन solve कर देंगे चलो यहापर क्या आएगा आपर 6.7 इन्टू 6 इन्टू 7.4 इन्टू 10 रोश्ली पावर 35 निच्चे कहे तुमारा 3 3.84 इन्टू 3.84 अब यह निच्चे 10 रेस्टू 16 था यह उपर पूरा जाएगा तो यहापर बनेगा 10 रेस्टू माइनस 16 बनेगा तो 16 में से यह पस्तिस गए तो कितना बच्चा बाए 16 में से 25 इन्टू 7.4 इन्टू 10 रेस्टू 19 यह गया 35 में से सिक्षिन गया कितना बच्चा बच्चा आप क्या आएगा निच्चे 3.84 इन्टू 3.84 अब तुमको यह कैल्कुलेशन तुमको इतना तो सीखना पड़ेगा ठीक है पॉइंट का कैल्कुलेशन तुमको सीखना इन्टू परच्चा बाच्चा इसा आएगा इसा आएगा इसा आँसर तो यह तो तुम कर सकते है तो इसका जो कुछ भी आएगा इसको इसको तुम्हार जो कुछ भी आंशर आएगा उसके आगया लिगा दो आंट सुमझ मैं आगया वापस बोड़ो थोड़ा दिक्कत आगए तो डिवाइन करो वापस समझ माल जागा इधर थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है सिर्फ क्या करने कि उपपर की जो पावर है उनको क्या करने के इक खट करने करने गए यह पर आगया तो पर समझ में आ गया तो बचलों यहां पर आपको अंसर मिलेगा जो कुछ आपको दिक्कत आती लेगीन यह टाइप का numerical exam में आएगा ठीक है समझ में आ गया ओके तो बचलो आज का last numerical ये भी इसी तरीके का है इसके numerical इसका मैं आपको solve करके दिये तर टेंशन मत लो ओके हग्यार में भी चलो देखो आगे क्या है इस अभिवापस देखो मास अफर कितना है मास आफ एर्थ कितना दिये 610 देश्ट टूटफू ट्वेंटिफूर के जी में दिये अभी देखो एक और थे और एक सब्सक्राइब दोनों के बीच में का इसको मितर में किया था यह पहले से में तक इसको नहीं यह पहले से मीटर में दिया इसको अभी कुछ करनी गरज है का नहीं इफ the gravitational force between the two gravitational force मतलब F कितना दिया दोनों के बीच में का 3.5 into 10 डिश्टी पावर 22 newton What is the mass of the sun? मतलब sun mass of sun निकलने का है mass of sun निकलने का है समझ में आगा formula वही रहेगा G की value भी वापस दिया G की value क्या दिया उनने 6.7 into 10 डिश्टी पावर माइनस 11 newton meter square kg square अब बचलो एक बात बता देतो तुमको सबसे पहले कहा काम करने का सबसे पहले given लिख लेने का है तो चलो अब यहाँ पर यह solve करने कोशिच करने के formula वह यह formula के f is equal to g m1 m2 upon r square तो g की value क्या दिये तुमको जो कुछ भी दे रहेंगी बचलो वह तुमको as it is वासे उठाने का है लेकिन तुमको इसमें calculate क्या करने का है देखो तुमको calculate करने का m2 तुमको क्या calculate करने का m2 तुमको f की value दी है यह होगा आपका m1 यह होगा आपका m2 कि एफ की experals तुम प्रॉट करेंगे सबसे पहले कर लोगे। समझा ri करने के बाद तुम्हारा या यहांपर आईगा है है यहांपर जो क्या आएगा वरॉष मुल्लीप्लाइगा यहां-टुर econ तो g m1 कि तर जाएगा इसकी निच्छे जाएगा तो यहाँ पर क्या आएगा तुमको m2 is equal to f r square upon g m1 ठीक है तो अब तुमको सब जो कुछ भी वैलू से इसके अंदर दाल तो क्या वैलू से पहला है f की वैलू क्या है f की वैलू क्या है तो यहाँ पर आएगा इंटू क्या है 10 raise to the power 11 इसका square है ना आरका square करने के ने इसको भी क्या कर देंगे आपन square कर देंगे divided by g की वैलू क्या है जी देखो इदर 6.7 g की वैलू क्या है 6.7 इंटू 10 रिष्ट पावर माइनस 11 इंटू M1 की वैलू क्या है यह जी हो गया M1 की वैलू क्या है 6 इंटू 10 रिष्ट पावर कितना देंगे 24 अब तुमको यह सॉल्फ करने का है सेम जैसा पिच्छे सॉल्फ करने का है इसमें भी कौन सा बहुत ज्यादा अलग शाथिर दिमाग लागाने के जरूरत मैं तुम्हारे लिए सॉल्फ कर देुज्र है चलता लेना चाहिए अप्ने लिए स्सल्वा करके 0 तुमको सबसे पहले क्या करने का है यह जो लेवन है इसको तू से मल्टिप्लाइब बहुत स्क्वेर वाला खोल देंगा पहला पंचा गरेंगा स्क्वेर वाला खोल देंगा तो चलो यहां पर क्या है देखो तुमने दो बार क्यों लिखा इसको मैं दो बार क्यों लिखा है अरे सर यह दो बार है ना स्क्वेर इसको मैं दो बार ना पडा और तो भी चलो了吧 क्या क्या ओंगे वो देख लिए लिखें निचे क्या क्या के लिए लिखेंगे 617 इंटु 10 रुष्चिती पावर कितना है मैंस 11 है इंटू यहांपर है 6 इन्टू 10 रुष्चिती पावर कितना है 24 वैंठ आगे क्या करने है उपर के जो fractions है, उसको सब क्या करना है, उपर के जो power उसको क्या करना है? Addition कर ले, सब जगह क्या common है? 10 common है, 10 common है, 10 common है, तो सब 10 एक साथ ले लो, यह 10 के उपर क्या लिखे ले हैं, 22 में लिके लेंगर, ये 22, ये 11 और 11, 22 plus 11 plus 11 कितना आ गया 22 22 सब्वेचाइज समझ में आ गया तो यहापर में कैसे लिखूंगा 3.5 into 1.5 into 1.5 into 10 raise 2 कितना उपर 44 सब में 10 कॉमा ने लिया उपर किया 22 11 11 कितना हो गया 44 बात divided by डिवाइड पर किया आएगा में निचे 6.7 into इसका क्या है 6 इसमें सब्सक्राइब निकला बाहर 10 बाहर निकला अभी उपर क्या देखो माइनस 11 और 24 दिया यहापर माइनस 11 यहापर देख ना कितना है समझ में आगया यहापर समझ में आगया ओके अब आगये अब आगये अब आपने को यह माई यह 10 रेश्टू 13 को क्या करने का उपर लिगी जाने का है तो देख लेंगे आपर यहापर आएगा 3.5 इंटू 1.5 इंटू 1.5 इंटू 10 रेश्टू 44 जा इसा था वाइसा निच्छे क्या था 6.7 इंटू 6 तो यह उपर क्या है 10 रेश्टू माइनस 13 कितर जाएगा 10 रेश्टू 13 था उपर जाने के बाद वो क्या बन जाएगा 10 रेश्टू 13 था ना उपर जाने के बाद क्या बनेगा 10 रेश्टू माइनस 13 यह तक समझ में आ गया वापस तुमको बहुत बीटल में बात रहा बच्छे लो ठीक है यह देख लो एक बार इतना लिखने के ज़रूद में नहीं है तुमको बीटल में बात रहा 6.7 इंटू अब बच्छा क्या 44 माइनस 13 44 में से 13 गला तो कितना बच्छा बच्छा ठीक है अब यह तो तुम कर सकते ना 3.5 अब यह तो तो आने मंगता भी तुम लोगों यह अगर पढ़ाते बाइटेंगा तो दिक्कत हो जाएगी ठीक है इतना तो तुमको आने मंगता कौन सा यह व और जोकुछ भी इसका अंसर मिला तुमको बच्छटरों जो कुछ भी इसका आंसर मिला इसका जो कुछ भी आंसर मिला उसका आगे 10 रिख टू तो उसके आगे लगा ने करें और यह मास किसमें गिंते हैं मास आपने के लिए लिए इसके पीडियाफ में दे दूंगा इसके अपको प्रोवाइड कर दूंगा बचलोग अपने आप पे जाओ आपके पर सारे चीज़े मिल जाएगी चलो लाइक करो अच्छा बहुत मैनेत लिए पड़ाने में अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर देना थैंक्स फर वाचिंग